दिल्ली विदान सबाद चुनाव के लिए टिकेट बटवारे से पहले ही यहाँ पर विवाद होता हुआ दिख रहा है तो दिल्ली विदान सबाद चुनाव बिनलजदीक है और उसको लेकर तमाम तैयारिया यहाँ पर हो चुकी है और उसे पहले बटवारे से पहले ही विवा परशन कर अपना विरोध जाहिर किया नहीं परशन स्वेम शेवक सान मोहन प्रामुक मोहन भागवत उत्तर प्रदेश के मुरादा वाद में हैं मौहन भागवत में एक बार फिर एंदू राष्टर की बात दोर आई है संग प्रमुक ने एक कारिक्रम के दौरान कहा कि संग का मानना है, कि ये देश इंदो का है, उन्होंने कहा कि यहां जितने लोग हैं, उन्हों सब के पूर्वच इंदो थे और उनकी मात्र भूमी भारत हैं दूसरी ने जमो कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाये जाने के बाद पांच महीने से ज्यादा का समय भीच चुका है, विपक्ष के आरोपों के बीच मोडी सरकार के 36 मंतरी आज से अगले एक हपते तक राज्य में रहेंगे, दौरान मंतरी अलग-अलग समूहों में केंदर शासित प्रदेश पहुंचेंगे और वो जमो और कश्मीर में कुल साथ इस्थानों का दोड़ा करें। इसको नावालिक माने से इंकार कर दिया गया था, सुप्रिम कोट के तीन जजोकी वेंस सोंबार को सुनवाई करेगी, दिली के पटेला हाउस कोट ने निर्भ्या के चारों गुनेगारों को पार्सी पर लटकाने के लिए डेथ वारंट जारी किया है। वरिष्ट वकील इंद्रा जेस सिंग ने ट्विट कर लिखा कि जब कि मैं आशा देवी के दर्थ उसे पूरी तरह से परिचेत हूँ, मैंने उनसे सुनिया गांधी के उधारन का अनूसरन का आग्रे किया, जिन्होंने नलनी को माफ कर दिया और कहा कि वो उसके लिए मृत् निर्विया की मां आशा देवी ने इंद्रा जेस सिंग की अपील पर कड़ी प्रतिक्रिया दिया और कहा कि इंद्रा जेस सिंग उन्हें सलहा देने वाली कौन होती हैं, उन्होंने कहा कि ऐसे लोगों की बज़ा से ही रेपीड़ी तो किस्ताफ नहीं हो पाता वेमाई नर्साहार केस में आज आने वाला पैसला टल गया, कानकूर सेशन कोट 24 जन्वरी को केस पर पैसला सुनाएगी, 14 परवरी 1981 को हुए वेमाई नर्साहार में, फूलन देवी ने 20 लोगों की मौत के खाट उतारा था, फूलन देवी ने अपने 25 साथ उके साथ अत्या प्रदर्शन कारियों को हटने की अपिल की जा रहे, लेकिन सभी लोग अभी भी डटे हुए, महिलाएं अपने मासूम बच्चों के साथ प्रदर्शन कर रहे हैं, दरने पर बैटी महिलाएं, अनिश्यत कालिन प्रदर्शन करने की बात कर रहे, पूलिस प्रिशासन ने महि किसी की बात मानने को तैयार ही में। अज गोरकपुर दोरे पर भी रहेंगे वो गिरा कैंपस में 14 खिसानों को सम्मानित करेंगे पुरवांचल लिंक एक्स्प्रेस बे में अपनी जमीन देने वाले 14 खिसानों को सम्मान किया जाएगा कोच और कारिक्रों में शिर्कत करने के बात वो गोरकशनात मंदर भी जाये अयोद्य में राश्ट्र मंदल देशों के प्रति निदी राम लिला का दर्शन करेंगे लोकसवा अध्यक्ष्रा ओम बिल्ला और राज्यसवा के उबस अपावती हरी बंश भी प्रति निदी मंदल के साथ यहां पहुंचेंगे सुप्रिम कोड के परस्ते के बाद ये पहल प्रति मंदल मंदल में बिच पे के बीतर नई सियासी घटना करम के बाद ये एह मुलाकात बताई जा रही है प्यम मोदी और रावत के बीच राजय हिस्त जुडिक कई विकास योजनाओ पर चर्चा हुई बोकी मंतरी ने बेनले समिक के लिए प्रदान मंतरे को निमंपरण दिया उत्रखंड के बोकी मंतरी तरविंदर सिंग रावत कल दैरदून में सीय के समर्थन में महराली करेंगे सीए को लेकर बीजेपी दैरदून के डोईवाला में एक बड़ी रैली आयुजित कर रही है इसमें सेम त्रविंदर सिंग रावत के साथ बीजेपी के तवाम बड़े नेता शरकत करेंगे बीजेपी नेताओं का कहना है कि नागरिक्ता संशोधन कानून किसी की नागरिक्ता लेनी का नहीं बलकि देने का काम करेगा उत्रप्रदेश की योगी सरकार ने 10 आईपे सदिकार्यों का तबाद लग किया इसकड़ी में डीप रदीप कुमार जुहासी के सस्पी बनाया गए है तो वहीं सुवास्चंदर दुवे को डियाईजी आजमकर रेंज के पदपर बेजा गया है मोदक राजजेश दिनेश राव को गुरभपूर रेंज का डियाईजी बनाया गया रामपूर से सफासांसद और अपने बयानों के लिए विवादों में रहने वाले आजमकान की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही है अचार सही तक जो लंगन के मामले में उनके किलाफ गैर जमानती वरन चारी हुआ है और आज उन्हें कोर्ट में पेश होने का अदेश दिया गया है आरूप है कि रोट्शो के दोरान उनने सेना पर विवादे तर्टेप पड़ी की थी दोईवाला तहसिल में कॉंग्रेस का रिकर्टा एकजुट होकर किंज सरकार के कलाफ नारिबाजी की और सीए के विरूद में रैली निकाली कॉंग्रेस में सरकार पर आरूप लगाते हुए कहा कि सरकार दोईवाला के साथ साथ पूरे उत्राखन की जनता के साथ छलावा कर रहे है प्रदेश की जनता और किसार मूलभू सोईडाओं से जूज रहे हैं सरकार सीए पर जनता का ध्यान बढ़काने में लगी रूद्वपूर के बाड 21 के पारशुद अमित मिश्रा अपने खर से दुकान का किराया वसूने के लिए निकलेते कानपूर में कौफनाक बारदात सामने आई है 2018 में छिरचार के मामले में पिडित युप्ती के परिजिनों पर जानलेवा हमला हुआ है आरोपी ने युप्ती की मा के हत्या करती है जो की केस के मुख्यगवा दी दवंगो ने घर में गुज़कर अमला किया और बारदात को अंजाम दिया वहीं अनकाउंटर के बाद दो आरोपी पर वेज और मुहमद आविक को गिरफतार कर लिया नौइडा में हुए गौरल चंदेल अत्यकांट के कातिलों के तलाज पर पुलिस के टीमों ने अलिगर में डेड़ा डाल लिया है लूट और रत्या करने वाले 3 से 4 और गैंग भी पुलिस और स्टेफ के रीडार पर पहुंट गये क्या रहना सपा विधायक को दो कदरी के मामले में अंतर्म जबानत में नी है सफा विधायक नाहिद हसन को दो कदरी के मामले में हाई कोट ने एक महीने के अंदर निचली अदालत में पेश होने के आदेश देख, महीने का बग्त दूज जाने के बाद विदायक ले सुप्रिम कोर्ट की शरनली जहां उन्हें अदालत में पेश होने के लिए एक महीने का वक्त और दिया गया जिसके बारद सपावधायक नायद अजन की फास्ट रैक कोड में पेश रूई जहाँ ज़ज ने दोनों पक्षों के दली सोने के बाद विराक नायद हसन को अंत्रिम जमान अते बारत नेपाल सीमा पर तैनाथ इमिग्रेशन और अधिकारियों ने जाच के दोरा नेपाल भाग रहे तीन विदेशी नागरिकों को गिरफतार किया है गिरफतार नागरिकों में एक उस्ट्रिय का दिबासी है जो कुट रचित वेजा के सहारे भारत में रह रहा था इसके साथ ही नेपाल के पूरुश और महिला को भी गिरफतार किया गया दोनों नेपाली भी भारत में फरजी वोटर कार्ड और अनिदर स्टरिश के साथ बारत में अवैर तरीके से रह रहे रेप की घटनाओं की सिलसला थमने का नाम नहीं ले रहा है खबरबतुरा से है जहाँ किशोरी के साथ गैंगरेप के कठता सामने बताया जा रहा है किशोरी अपनी दादी के साथ खत्मिक चारा लेने गए की तबी किशोरी को अवाकर गैंगरेप किया गया परिजिनों ने तालाश शुरू की तो किशोरी विहोशी हारत में जंगल में मेरी पीडितर के परीजन के तहरीर पर पुलिस ने एक नाम जद और दो अग्यात लोगों के इकलाफ गैंगरित का मामना दर्च कर लिया आजमकर में नकली नोट के साथ एक शक्स को पुलिस ने गिरफतार के जिले के जेनल पुर्ट कोटवाली पुलिस ने जाली नोट बनाने वाले एक आरोपी को गिरफतार कर उसके पास साथ जार रुपे की जाली नोट और नकली नोट बनाने का सामान बरामत किया है पुलिस को कहना है कि गिरफतार आरोपी नोटों को स्कैन कर बाजार में चलाता था बागे विहारी की नगरी वरंदावन को अब जल्दी बंदरों के उत्पात से निजात मिलने जा रहे उत्पाती बंदरों को पकड़ने के लिए मधुरा ब्रंदावन नगर निगम ने प्रक्रिया शुरू कर दिये इसके तहर पांच कम्प्रियों ने बंदर पकड़ने के लिए आविधन के आए राउन में करीब 2,000 बंदर पकड़े जाएंगे जो आगरा के बाहर शेत्र में चोड़े जाएंगे महीं बंदर पकड़ने से तेरती यात्यों को रहत मिले दोईवाला के कालूवाला गाओं में हाथियों के जून ने उत्पात मचा रखा है हाती आए दिन किसानों की फसले बर्बाद कर लेते हैं जिससे किसान परिशान है फसले बर्बाद उनी की बज़ा कुछ किसानों ने खेती करना भी चोड़ दिया किसानों के सरकार से मांगे कि उन्हें बर्बाद उन फसलों का मुआफ़ा दिया जाए और वन्विभाग फेसिंग लाइन और चारों तरफ खाई खूद कर उनकी जानमाल की सुरक्षा के बंदो बस्त कर आगरा के ट्रांस यमुना फेस्टू में बदमाश लुटेरों की दबंगाई का विडियो सामने अधियारों से लेस्ट लुटेरों ने विअपारी के घरदावा बोल दिया लुट की बारदा सीसी टिवी में कैद हो गई बदमाशों की दस्तक से इलाके में दर्शित पहल गई पुलिस बदमाशों की तलाश में चुट गई मुजफर नगर में एक बार पर बदमाशों के होसले बुलंद हो चले हैं ताजम आमला थाना उगाना शेतर का है जहां वेखौफ हत्यारपन बदमाशों ने अपनी दुकान बन कर दी वापस गाउल ओटरेक सीमेंट वेयापारी को गोलियों से मून कर मौट की खाट उतारा गया घटना के बाद गुसाए ग्रामनों ने बुडाना कारला मार पर ज्राम लगा दिया ग्रेटर नौडा में इस्टन पेरिपेरल हाइवे पर दारोगा की दमंगाई सामने आई है बन बर्दी की दोस दिखा कर खुद ही बेरे हटाकर कार को निकालता हुआ दिखाई दिया पास्ट्रे के लाइन में बिना पैसे दिये ही गाड़ी निकालने पर अंगावा हुआ तो दारोगा ने गाड़ी से डंडा निकाल का टोल करन्यों पद्रम काया है ये पूरा मामला CCTV में क्या थोग है कानपूर देहाद के अगबरपूर कोतवाली की जयनपूर पुलिस चौकी में सिपाही को सरकारी राइफल से गोली लगए राइफल साफ करते वक्त सिपाही को गोली लगए पर उसकी हालत बिगरने पर हैलेट अस्पताल रेपर किया गया जहां उसकी हालत नाज़ुक पनी होगी आगराव एक मंचले को छिडखानी करना भारी पड़ गया जब मंचले ने सड़क चलते महिलाओ को परिशान करने की कोशिश की तो महिला ने बीच सड़क पर मंचले की आशिकी का अबूद उतार दिया महिला ने मंचले की चप्पल से जम सर पिठाए कर दे ग्रेटर नोडस एक दिल देहला देने वाला वेडियो सामने आया टोल प्लाज़र पर टोल कर्मी ने ट्रक को रोकने की कोशिश की तो ट्राइवर ने उसके ओपर गाड़ी चड़ा दी जिससे टोल कर्मी की मौके पर ही मौत हो गई गटना के बाद से ट्रक ट्राइवर परार हो गया पूरी गटना टोल प्लाज़र पर लगे सीसी टीवी में कैट हो गई अगबरपूर के रगड बाजार में टांडा की तरफ से आ रही एक डंपर अन्यंतर ठोकर सामे से आ रही एक गाड़ी को टकर मार दी टकर के बाद टंपर चालक गाड़ी लेकर भागने के चकर में कई और रहागिरों को कुचल दिया जसे एक रहागिर शेकपुरा निवासी जयालाल की मौके पर मौत हो गई जबकी तीन लोग गंविरों से खाल हो गई हरदोई के कस्वा पिहानी से जहानी खेड़ा नैशनल हाईवे 24 का रूप की हलत पिजज़र है जिसने आम लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है सरको पर जगा जगा गड़े हैं जिससे हाथ से कड़र बना रहता है लखनों में सरोचिन नगर में कानपूर हाईवे पर स्टड़क हाथसा हो गया कोहरे के चलते बीचन स्टड़क हाथसा हुआ कंटेनर ने बाइक सवार दो युको कुको चल दिया गंभीर हालत में दोनों बाइक सवार युवक को इलाज के लिए अस्पताल में भढ़ते कर आए गया दोनों युवक के हालत गंभीर बताई जारे है कनोज में जंगल से रास्ता भटक कर एक हीरन गाया लवस्था में भागता नजर आया हिरन के पीछे कोई जंगली कुट्टे पड़े हुए थे हिरन के पीछे जंगली कुट्टों को बागता देख ग्रामनों ने जंगली कुट्टों के जुन को लाठी दिंदों की मदद से बगाया वहीं जंगली कुट्टों से बच्चने के लिए भाग रहा फिर एक पारी तंकी में जागरा ग्रामनों ने तंकी से हिरन को बाहर निकाला और इसका इलाज किया राज्यमंत्री रेखा अरे की बयान बाजिस से आंगनबाडी वरकर्स में फारी वुस्सा है आंगनबाडी वरकर्स ने राज़य मंत्रि के खिलाख प्रिथार अगड करें जोड़ार प्रदर्शनकारियों का कहना है कि राजय मंत्रि रेखा آड़यर ने आंगनबाडी वरकर्स को लेकर जो बयान दिया वो बह nouvelles पित्थोर अगर के सरकारी अस्पतालों में इन दिनों आंटी रेविस वैक्सन तक नहीं है। ज्याद विक्तिक उतने के हमले का शिकार होकर अस्पताल पहुंच रहा है। तो लोग परिटन से लानी आते हैं लेकिन इसके रखरकाब में बहुत कभी। कुमाओ की काशी के नाम से दिख्याद बाबा वागनाथ की नगरी बागेश्वर में उत्तराणी मेला चल रहा है। नीबू माल्टा है ताबे के बने बरतन भी उत्तराणी मेले की प्रदर्शनी में आकरशन रखा केंदर बने हुआ है। नीबू मेले में खुब बित रहा है। तराशी के तहट चैक और कंबल वित्रित किये कुछ दिन पहले वुरास खंडा में बरफिला तूपान आया था जिस बज़े से गासपास के ग्रामिनों को काफी फरिशानों का सामना करना पड़ा और तूपान के चलते कई घरों की चटे उड़ गई थी जिसके बाद पर श रिकरिंग डिपॉजिट की ब्याज पर भी कैंची चला दी है अब SBI ग्राहकों को रिकरिंग डिपॉजिट पर पहले मुकाबले शूने दिशनलव 15 फ़र्दी कम प्याज मिलेगा देश में अर्थिवस्था की हालत कुछ ठीक नहीं है और अब टेलीकॉम सेक्टर के सामने भी नहीं मुसीवत खड़ी हुए इस वज़ा से 10,000 लोगों को नौकरिया खत्रे में पड़ी हुई है बोड़ा फोन आइडिया कमपनी का हाटे में चल रहे हैं जिससे देश के करोड़ों लोग जुड़े हुए हैं ट्राय के मताबि कमपनी की कमाई एक तिमाई में करीब 10,000 करोड रोपाए है बारत की दिगस टेनिस के लाड़ी सानी मिरजर ने दो साल बाद कोड़ पर वापसी करते हुए हुबार्ट इंटरनेशनल टूनरमेंट का महिला डवल्स किताब जीत लिया है पूर रभार्टे आलरांडर बापू नाडक करणी का शुक्रवार को निधन हो गया वो 86 साल के थे नाडकरणी बाए हाथ के बलेबाज और बाए हाथ के स्वीनर थे निधन पर क्रिकेटर सुनिल कावसकर सचिन तंदूरकर समेट तक कई शेत्र के हैस्टों ने शोक जताया तंदूरकर ने ट्वेट किया कि श्री बापू नाडकरणी के निधन की खवर सुनकर दुखवा मैं के लगातार 21 ओवर मैंगन करानी के रेकॉर्ड को सुनकर बढ़ा हुआ मेरी संवेदना है उनके परिबार और त्रियर जिनों के प्रति लिरिक्स और स्क्रिप्ट राइटर जावेद अक्तर ने 17 जन्वरी को अपना 75 बर्थरडे सेलिबरेट किया उन्होंने अपने बर्थरडे को काफी स्पेशल तरीके से इंजोई किया उन्होंने दो पार्टी ओस्ट की एक पार्टी 16 जन्वरी की रात तो दूसरी 17 जन्वरी की राथ पहली पार्टी पूराने दिनों को याद करते हुए रेट्रो थ्रिम पार्टी दी, दूसरी पार्टी उन्होंने मुंबै के पाथ स्टार होटल ताजा लैंड सेंड में इस पार्टी में बॉलवूट के तबाम बड़े सेतारों निश्चत रहे हैं कार्थिकारियन और सारा लिखान की फिल्म लवग आज कल का ट्रेलर जब से लॉंच हुआ है सोशल मीडिया पर इसकी चट चारूखी नहीं रहे है ट्रेलर को देखने के बार जुनितर ने चुटर पर अपना रियाक्शन दिया तो वहीं ट्रेलर लॉंच इविंट से कार्थिक और सारा की बहुत सी फोटो और वीडियो को वारल हो रहे है ऐसे में एक वीडियो सामने आए जिसमें कार्थिक आरिन सारा लिखान के पैड चू रहे हैं इससे वीडियो में सारा अपने काम के बारे में बात करें और अचानक से कार्थिक उनके पैड चूते दोनोंने कामर को कोड़ भी दिया सारा अली खान और कार्तिक कारण सार लव आजकल वन मुवी का ट्रेलर रिलिस होने के बाद अब सारा के बापा और ओरिजिनल फिल्म के एक्टर सैप अली खान का भी रियाक्शन सामने आ गया है आपने सारा कार्तिक स्टार लव आजकल के ट्रेलर को आपने पर्म के मुकावले का मिजोर बता है उन्हें कहा है कि उन्हें 2009 में डिपिका पदुकोंट संगाई ओरिजनल लव आजकल ज्यादा पसंद आए थी